Jharkhand में चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। चुनाव आयोग ने इक्यासी विधानसभा सीटों वाले Jharkhand में पाँच चरणों में चुनाव करवाने का फैसला लिया है, जिसके साथ ही Jharkhand में आज से आदर्श आचार संहिता भी लागू कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि चुनाव आयोग ने व्यापक तैयारी की है। इक्यासी में से सड़सठ सीटें नक्सल प्रभावित हैं, इसलिए पाँच चरणों में मतदान कराया जाएगा। आपको बता दें कि Jharkhand विधानसभा का कार्यकाल 5 जनवरी 2020 को पूरा हो रहा है। उससे पहले ही नई सरकार का गठन किया जाना है, जिसके लिए तारीखों की घोषणा कर दी गई। Jharkhand में 30 नवंबर को पहले चरण में 13 सीटों पर वोट डाले जाएँगे। 7 दिसंबर को दूसरे चरण में 20 सीटों पर चुनाव होगा। 12 दिसंबर को तीसरे चरण में 17 सीटों पर चुनाव होगा। 16 दिसंबर को 15 सीटों पर मतदान होगा और 20 दिसंबर को 16 सीटों पर वोटिंग की जाएगी, जबकि 23 दिसंबर को चुनावी नतीजे घोषित होंगे। यानी अब डेढ़ महीने बाद तय होगा कि किसकी बनेगी सरकार। लेकिन अगर पिछले चुनाव पर नजर डालें तो Jharkhand में बीजेपी ने जीत का परचम लहराया था। Jharkhand में 2014 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी इकतीस दशमलव तीन फीसदी वोटों के साथ सैंतीस सीटें जीतने में कामयाब रही थी और उसकी सहयोगी ऑल Jharkhand स्टूडेंट यूनियन तीन दशमलव सात फीसदी वोट के साथ, वहीं जेएमएम बीस दशमलव चार फीसदी वोटों के साथ उन्नीस सीटें जीता था। कांग्रेस दस दशमलव पाँच फीसदी वोट के साथ सात सीटें और जेवीएम दस फीसदी वोट के साथ आठ सीटें जीता था। हालांकि चुनाव के बाद जेवीएम के छह विधायकों ने पार्टी छोड़कर बीजेपी का दामन थाम लिया। इसके अलावा छह सीटें अन्य को मिली थी। इस बार भी बीजेपी Jharkhand में जीत का ख्वाब देख रही है, लेकिन कांग्रेस और दूसरे दलों ने भी कमर कस ली है। अब 23 दिसंबर को देखना होगा कि ऊंट किस करवट बैठता है। चुनाव में फिर से बीजेपी आती है अव्वल या विपक्षियों के लिए खुलता है सत्ता का द्वार।